आप सुन रहे हैं विविध भारती।
Aaj Ke Mehmaan.
अथ स्वागतम्। शुभ स्वागतम्। अथ स्वागतम्। शुभ स्वागतम्। आनन्द मङ्गल मङ्गलम् आनन्द मङ्गल मङ्गलम् हितप्रियं भारत भारतम्। हितप्रियं भारत भारतम्। स्वागतम्। शुभ स्वागतम्। अथ स्वागतम्। शुभ स्वागतम्।
Aaj Ke Mehmaan कार्यक्रम में आज हमारे साथ हैं अभिनेत्री Smita Jaykar।
तुमसे ये उम्मीद नहीं थी नंदिनी। ये क्या किया तुमने? पिछले आठ महीनों से ये तमाशा हमारे पीठ पीछे चल रहा है और किसी को कानून का खबर तक नहीं हुई। तुमने मुझे भी नहीं बताया। नफरत हो गई मुझे समीर से।
कहते हैं प्यार में लोग दीवाने होते हैं माँ।
मैंने कभी सोचा भी नहीं कि वो इस तरह की हरकत करेगा।
मैं भी वही दीवानगी महसूस कर रही हूँ।
अब
पता ही नहीं चला कब प्यार हो गया। पता ही नहीं चला माँ, पता ही नहीं चला मुझे।
अपनी मर्जी से प्यार करने की इजाजत नहीं है किसी को इस घर में। अपनी खानदान की कुछ रिवायतें हैं। तुम्हारे बाबा की बहुत इज्जत करते हैं लोग। आज तुम्हारी वजह से उन्हें अपना सर झुकाना पड़ा, सिर्फ तुम्हारी वजह से।
जब सर उठा के हमने तारों को देखा, किसे मालूम था वो छोटी सी मुलाकात इतने गहरे रिश्ते में बदल जाएगी।
ये तुमने कैसे सोचा कि वो इतना बड़ा सदमा बर्दाश्त कर पाएँगे? क्या तुम
समीर कहता है बाबा उससे बहुत प्यार करते हैं, वो जरूर मान जाएँगे माँ, जरूर मान जाएँगे।
कैसे मान जाएँगे? उस विदेशी के साथ तुम्हारी शादी, जिसके ना खानदान का पता है ना पिछली जिंदगी का। तुम्हारी शादी वनराज के साथ तय हो चुकी है। कुंडलियाँ मिला चुके हैं हम लोग, वचन दे चुके हैं हम उन्हें।
उस दिन शादी की रस्म समझाते वक्त जब फेरे लिए, तब ऐसा लगा जैसे सारी कायनात हमारे मिलन का जश्न मना रही है माँ।
फेरे, शादी की रस्म, किस हद तक पहुँचा है तुम्हारा रिश्ता? क्या तुम वो तो नहीं कर बैठी जिससे हमें शर्मिंदा होना पड़े? बोलो नंदिनी, नंदिनी बोलो, क्या उसने तुम्हें कहीं छुआ है? बताओ नंदिनी।
यहाँ, यहाँ माँ।
बस करो नंदिनी, मैं नहीं सुन सकती ये सब।
उसने मेरी आत्मा को छुआ है माँ। उसकी आँखें मेरे रगों में बेतहाशा दौड़ रही है और हर वक्त मुझे देखती है। मुझे दो हिस्सों में मत बांटो माँ, मैं उसके बिना नहीं जी पाऊँगी। मैं सिर्फ उसकी हो सकती हूँ।
नंदिनी, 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 संभालो अपने आप को।
मैं उसे बेहद प्यार करती हूँ माँ, मैं उसे बहुत प्यार करती हूँ।
नंदिनी, नंदिनी, होश में आओ नंदिनी, संभालो, संभालो अपने आप को।
मेरी मदद करो माँ, बाबा को मनाना होगा।
मेरी बात सुनो नंदिनी, मेरी बात सुनो। मैं बाबा को स-, समझाने की कोशिश करूँगी, लेकिन जब तक मैं वापस नहीं आती तुम यहाँ से हिलोगी नहीं, समझी?
स्मिता जी बहुत बहुत स्वागत है विविध भारती के स्टूडियोज में।
नमस्कार thank you very much
Smita ji आपका जो ताल्लुक है वो एक ऐसी फैमिली से है जो कानून की विशेषज्ञ है।
जी बिल्कुल।
तो वहाँ से अभिनय की यात्रा कैसे हो गई? <laughs> क्योंकि आपने तो खुद लॉ की पढ़ाई कर रखी है।
जी की है। एक्चुअली मैंने लॉ के last two years I did after I got married शादी के बाद में मेरे last two years of law मैंने कंप्लीट किया।
हम्म। जी।
उस दौरान मुझे दो बेटे भी हो गए। तो दो छोटे बच्चों को घर पे छोड़कर प्रोफेशन में घुस जाना वो मेरे लिए मुमकिन नहीं था।
हम्म।
तो इसके लिए वो गैप पड़ गया। और वैसे भी मुझे लॉ में इतना इंटरेस्ट है नहीं।
हम्म।
To be honest I was always art oriented मुझे
जी लेकिन फिर ये लॉ की तरफ़ जाने वाला मामला कैसे था?
हाँ ये ऐसे हुआ कि जब मेरी शादी तय हुई it was a love marriage तो मेरे I wanted to do actually psychology लेकिन वेरी प्रोटेक्टेड चाइल्डहुड उस ज़माने में लड़कियों को बहुत दूर नहीं भेजा जाता था मान खुर्द वगैरह में जाना कलीना में कलीना में था and I used to live in town तो my father used to say कि भाई नहीं इतना दूर तो मैं तुमको नहीं भेजूँगा तो मैं कलीना में मेरी साइकोलॉजी की एजुकेशन नहीं कर पाई तो बीए तक ही रुक गई उसके आगे की एजुकेशन नहीं की।
जी। हम्म।
तो ऐसे मुझे बीए तक तो रुकना है नहीं आगे तो पढ़ना है। तो तब तक I had met my husband in college घर पे ऐसे हुआ कि घर, इनके घर में जयकर फैमिली के सारे के सारे सारे लोग लॉयर्स हैं, सारे सोलिसिटर्स हैं।
बिल्कुल।
तुम क्यों नहीं लॉ करती हो? मेरे तब वुड बी हस्बैंड ने, जो अभी के मेरे हस्बैंड ने, उन्होंने भी बोला कि तुम लॉ करो, शायद तुमको यूज़ तो हो जाएगा, हम लोग सब फैमिली है लॉयर्स की तो कहीं पे तुम्हारा वो एजुकेशन की कुछ यूज़ हो जाएगी। So I was forced to do law उस दौरान शादी हुई, फिर शादी के बाद बच्चे हुए फटाफट फटाफट एजुकेशन कंप्लीट हुआ लॉ का तो मैं लॉ प्रैक्टिस नहीं कर पाई but I was always art oriented मुझे हमेशा आर्ट की तरफ ही ज़्यादा झुकाव था।
जी।
तो उस दौरान मैंने ikebana I did my master in ikebana I learn piano for some time मैंने पेटी सीखी, नाट्य संगीत, मराठी नाट्य संगीत सीखा, जस्ट ऐसे ही हाँ मतलब टाइम पास के लिए।
okay. हम्म हम्म
Then I used to do painting I used to do fabric painting उसके वो क्लासेस थे मेरे।
हम्म हम्म।
मैं किसी ज़माने में ब्राइडल मेहंदी किया करती थी।
काफ़ी बिज़ी रहती थी आप इन सब चीज़ों में।
हाँ तो ये सारी चीज़ because because I used to love doing art things artistic things तो इसके लिए तो लॉ की प्रैक्टिस नहीं हो पाई मेरी।
ji.
This is how my journey has started very honestly.
जी देखिए कितनी मज़ेदार बातें पता चली कि आपने थोड़े दिन पियानो भी सीखा है हारमोनियम भी प्ले किया है।
जी अभी मत बोलिए बजाने के लिए प्लीज <laughs> वो नहीं हो सकता।
नहीं मैं वहाँ नहीं जा रहा हूँ लेकिन मैं सोच रहा हूँ कि ये सही जगह है जहाँ पर हम आपकी पसंद का पहला गाना बजाएँ। और हाँ।
पियानो वाला दिल के झरोके मैं तुझको
<laughs> चलते हैं फिर पियानो सॉन्ग सुनते हैं।
ठीक है।
हिंदी सिनेमा में कितनी इंटरेस्टिंग बात है कि हीरोइंस हो या हीरो हो प्यार का इजहार या बेवफाई की बातों का इजहार पियानो पर होता रहा है।
हाँ एक जमाने में तो पिक्चर्स में तो वो बड़ा बेबी ग्रैंड पियानो वो होता तो ऐसे खुल के वो बड़ा सा एंड एक्टर्स को पियानो बजाना आता नहीं था तो यूँ ऐसे हाँ अजीब सी उंगलियाँ पटकती थी उनकी और वो था मतलब everybody has done that in those earlier days.
हम्म हम्म। तो उंगलियाँ पटकते हैं। बिल्कुल, बिल्कुल।
हाँ।
अच्छा, ये इतनी सारी आर्टिस्टिक चीज़ें, आर्ट से जुड़ी चीज़ें आप कर रही थीं और अचानक कानून की पढ़ाई की तरफ मुड़ गई थीं, लेकिन ये जो रंगमंच है, थिएटर वाला जो पक्ष है, वो कहाँ से शुरू हुआ था?
हम्म।
वो स्कूल से या कॉलेज से?
सर मैं आपको क्या बताऊं, मेरी कहानी एक अद्भुत है।
<laughs>
ऊपर वाला शायद मेरी ऊपर बहुत नज़र है उसकी, क्लोज लुक है उनका मेरी तरफ।
हम्म।
तो ये भी एक अचानक से हुई है बात।
जी।
It's so happened, हम लोग पहले प्रार्थना समाज में हर हॉस्पिटल के सामने रहते थे जब शादी हुई। सिचुएशन ऐसी हुई थी, हमको घर बदलना था और वहाँ पे मेरे सारे क्लासेस वासेस, मेरे स्टूडेंट्स सब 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 था उधर प्रार्थना समाज में।
हम्म।
तो वो सडनली एक कनेक्शन टूट गया एंड तब मोबाइल फोन्स नहीं आई थी तब, एंड लैंडलाइन दूसरे घर में तब फिक्स नहीं हुई थी, तो वो सारा कनेक्शन मेरा टूट गया सभी लोगों से। फिर जब घर चेंज किया तो मैं यही सोचती रही, सर मैं करूँ क्या, बच्चे स्कूल जाते थे तब, मतलब अभी अभी शुरू हुआ था उनका स्कूल। सर अभी मैं करूँ क्या, मैं पागल हो रही थी। सर मैं घर पे बैठ के यूं ही ऐसे टेलीविजन देख के और ऐसे ही इधर उधर टाइम पास करके नहीं हो सकता है।
हम्म, हम्म।
तो तब सिर्फ दूरदर्शन था, तो वहाँ पे जो news announcers and news readers and और थे, तो मुझे एक ब्राइट आइडिया से चलो मैं इधर अप्लाई तो करूँ। टाउन में रहती थी तो television centre was very close to me. ऐसे बच्चे जब स्कूल से आएंगे या कहीं से आएंगे तो तब तक मैं तो घर लौट आऊंगी, ये अच्छा आइडिया है, चलो कुछ तो करूंगी।
जी।
ये सोच के मैंने टेलीविजन सेंटर में डायरेक्टर को एक एप्लीकेशन फॉर्म देने के लिए मैं डायरेक्ट दूरदर्शन सेंटर पे गई। फिर वहां पे मुझे एक सुधीर पाटनकर करके वो साहब थे, वो जो लीगल प्रोग्राम्स वहां पे, वहां बोरिंग उस वक्त कोर्टाची पायरी एंड कायदे विषयक सलाह लीगल प्रोग्राम्स आया करते थे जी।
कानूनी सलाहों वाले थे।
तो उन्होंने मुझे बोला कि आप इसको कंपेयर क्यों नहीं करती। सर ये क्या हो रहा है अभी, ये तो मैं आई थी अनाउंसर बनने के लिए। ऐसे नहीं नहीं बोलूंगी मैं, because कहीं पे तो घुस जाऊं। ऐसे मैं वहां पे घुस गई। तो वहां पे क्या हुआ था, because I was a lawyer, they said I we want you to do that. And वहां पे एक दिवाली के टाइम पे उनका कुछ बड़ा सा प्रोग्राम था, उस वक्त के बैरिस्टर भोसले और जो जजेस थे उनके साथ वो जो प्रोग्राम था ना, I was the compere. और लोगों को वो प्रोग्राम बहुत पसंद आया, तो उनको बहुत सारी चिट्ठियां आई कि आपकी कंपेयर बहुत अच्छी है, कंपेयर बहुत अच्छी है। I said okay. तो मुझे और हाँ देखिए, हाँ अजीब, हाँ हाँ देखिए वो क्या क्या होता है।
कानून के प्रोग्राम की कंपेयर बहुत अच्छी है, ये सिचुएशन बड़ी इंटरेस्टिंग लग रही है।
फिर उन्होंने मुझे सजेस्ट किया कि और कुछ प्रोग्राम्स आप मेरे लिए कंपेयर करें, तो ऐसे करके मैंने और दो चार प्रोग्राम्स उनके कंपेयर किए। तब वहां पे बीपी सिंह साहब हुआ करते थे, जो भूत वाली जो पिक्चर है, सीआईडी वाईडी जो करते हैं, वहां पे he was a very big man then over there, now also is a very big man.
हम्म। हम्म, हम्म।
तो बीपी सिंह साहब ने मुझे बोला एक शून्य शून्य करके सीरियल आया करती थी, बड़ी फेमस थी उस वक्त दूरदर्शन पे।
हम्म, हम्म।
उन्होंने बोला कि आप एक एपिसोड में एक्टिंग करेंगी। I said ये कहाँ जा रही हूँ मैं, क्या हो क्या रहा है।
<laughs> जी।
I said sir मुझे एक्टिंग करना आता नहीं है। तो बोले कुछ नहीं, डायलॉग बोल दो, वैसे तुम कॉन्फिडेंट लगती हो जब कंपेयर करती हो तो डायलॉग बोल दो, बाकी हम देख लेंगे। ठीक है चलो ट्राई करते हैं। ऐसे मैंने एक एपिसोड किया जो लोगों को बहुत पसंद आया। तो वहां से एक उस वक्त दूरदर्शन पे आह्वान करके थर्टीन एपिसोडिक सीरियल आया करती थी, which was very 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 famous in those days. Thirteen episode में कोई स्टार बन जाता था उस वक्त भाई। Three hundred, one thousand three hundred episode होने के बाद भी लोगों को पता भी नहीं चलता कि सीरियल है। तो I did that serial and from there I never looked back. Hindi, Marathi, Stage, ad films ad films तो तब जब रामायण महाभारत आया करता था तब मे, मेरी अकेले की about fourteen ads to come at one time.
जी।
तो
इतना ज़्यादा आप एडवर्टाइजिंग में भी बिज़ी हो गई थी।
हाँ, सब कुछ एक पटाख जैसे लगता है ना, जब ऊपर वाला देता है तो छप्पर फाड़ के देता है, तो इसी तरह से छप्पर फाड़ के सब चीज़ें मेरे ऊपर गिर रही थी और मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ, मैं कहाँ जा रही हूँ।
<laughs> जी, तो कंपेयरिंग, एंकरिंग और एंकरिंग से फिर आप एक्टिंग में आ गई और और फिर जो है सिलसिला आगे बढ़ता चला गया।
हाँ देखिए कहाँ से कहाँ।
मैंने सुना आप थोड़े दिन तक क्विज मास्टर रही थी, एक क्विज शो किया था आपने?
एक मैंने किया था, इनफैक्ट मुझे बहुत अच्छा लगता है वो करना, एंकरिंग करना भी मुझे बड़ा अच्छा लगता है।
हम्म।
वो आगे कुछ बना नहीं, मैं मैंने कोशिश कर रही हूँ कि मुझे कोई एंकरिंग का अगर प्रोग्राम कुछ मिले तो I would love to do it.
चलिए इसी बात पर एक गाना सुनते हैं। मान लीजिए कि आप एंकर होती रेडियो में तो कौन सा गाना सुनवाती हैं आप?
मुझे पुराने हिंदी सॉन्ग्स बहुत पसंद है।
बिल्कुल, और हमारा चैनल तो इसी बात के लिए जाना जाता है।
हाँ, I love old Hindi songs, I love old Hindi songs. Lata दीदी का वो जो एक गाना है लग जा गले, I love that song, वो मुझे बहुत अच्छा लगा।
बिल्कुल। तो सुनते हैं ये गाना म्यूजिक मदन मोहन साहब का है, बहुत ही शानदार गाना है।
जी, लता जी और मदन मोहन साहब का जो कॉम्बिनेशन था वो तो गजब का था।
जी। मराठी थिएटर की बात करते हैं हम।
हम्म
अभी बहुत सारी बातें हुई जहां पर आप सीरियल करने लगी हैं और वो सब हुआ। आपका जो एक बहुत ही प्रसिद्ध मराठी नाटक है आई रिटायर होते, वो किस तरह से आया था और उसका क्या रिस्पॉन्स था, क्योंकि उसको उससे पहले दूसरी अभिनेत्रियां भी कर चुकी थी।
जी, भक्ति बर्वे जी, हाँ, बहुत ही बढ़िया अभिनेत्री, मतलब Marathi stage has really lost a very very talented actress.
जी। जी जी।
Bhakti ji गुजर गई, उसके बाद में ऑलमोस्ट आफ्टर एट इयर्स ये मराठी नाटक फिर से उसको करने के लिए मुझे मेरे पास वो प्रोड्यूसर आए थे और मैंने कहा कि ये नाटक मैं करूंगी।
हम्म।
I was not aware, तब मैंने सोचा भी नहीं था कि मेरी कंपैरिजन भक्ति ताई से होगी और लोग हम्म
लेकिन जब आप ये एक्सेप्ट कर रही थी तो कहीं इस बात का डर नहीं था कि ऑलरेडी उन्होंने उसको एक लेवल तक पहुंचाया हुआ है?
हाँ नहीं, मैंने सोचा भी नहीं था। वो नाटक इतना बढ़िया था।
जी।
I said no, I am going to do this play without thinking. और रिहर्सल्स हमारी शुरू हुई, बहुत सारे प्रेस लोगों ने आके मेरी ये भी की, मतलब they really tore me apart, you can say. किसी एक प्रेस वाले ने तब मुझे पूछा भी था कि आपकी हिम्मत कैसी हुई भक्ति बर्वे का नाटक करने की। I said ये क्या बात हुई। I said इसका मतलब है बाल गंधर्व ने जो नाटक किया था, वो जो उनकी जो छवि जो बनी है उसके बाद में किसी को नाटक ही नहीं करना चाहिए। ये तो आप नहीं कह सकते कि आपको पसंद ना आए, हो सकता है कि I am not guaranteeing कि okay I will be as good as her और better than her, I don't guarantee that.
ji.
आपको नहीं पसंद आएगा, बट इसका मतलब ये नहीं कि किसी को कोशिश नहीं करनी चाहिए। ये गलत है कि आप कोशिश ही ना करें, किसी और का नाटक करना ही नहीं है, ये that is wrong.
हम्म।
So I said I am going to try, people don't like it, I accept it, fine, कि भाई मैं उनके दर्जे की एक्ट्रेस हूँ नहीं, ये तो मैं मानती हूँ पहले से ही। अगर नहीं पसंद आए तो फाइन, it's all right. जरूरी नहीं है कि हर काम आप हाथ में ले उसमें आप कामयाबी हासिल ही करें।
लेकिन चैलेंज तो ले सकते हैं।
हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट।
बिल्कुल।
लेकिन वो नाटक लोगों को बहुत अच्छा लगा। We did about two hundred fifty shows, being a rerun we still did two hundred fifty shows of that play and अब आज भी बहुत मेरे दिल के करीब है वो प्ले, वो ड्रामा, वो मतलब उनके एक एक वर्ड्स, उनकी lines, the way it is written, Ashok Patole साहब ने।
क्या बात है। जब आप वो कर रही होती थी, जाहिर है कि चैलेंज तो था ही, आपने ये कहा, मंच पर उस भूमिका को कामयाब होते हुए और उसके बाद उसको अदा करना आई के कैरेक्टर को, कितना किस तरह का होता था आपके लिए, वो एक्सपीरियंस क्या था? क्योंकि एक चैलेंज था और आपने उसको साबित कर दिया था कि आप वो कर सकती हैं।
The response of the people, the public was excellent. कुछ कुछ लोग,
आपके मन में क्या चल रहा होता था जब आप मंच पर होती थी?
I used to get into that character, मतलब एक एक लाइन बोलना मुझे बहुत अच्छा लगता था।
जी।
एक एक लाइन बड़े चाव से चबा के उस लाइन को मैं थ्रो करती थी। You know, it was a it was a very very different experience. मतलब नाटक का वही है कि जब आप वहाँ पे होते हैं कि you are absolutely in that present moment.
हम्म हम्म। एक तरह का ट्रांस है वो भी।
हाँ बिल्कुल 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 ट्रांस है।
जी।
And as they say that you should be in the now, in the present. नाटक में आप उसको एक्सपीरियंस कर सकते हैं कि you are absolutely in the present.
बिल्कुल।
मतलब कहीं पे भी आपका ध्यान जरा सा भी इधर उधर हट जाता है तो you are lost.
Blank.
हाँ, ब्लैंक हो जाएंगे या भूल जाएंगे, आगे का क्यू मिस करेंगे, कुछ हो जाएगा।
हम्म।
You have to be in that present moment at that time. That is the beauty of नाटक।
बिल्कुल।
ब्यूटीफुल इट वाज। एंड लोगों का रिस्पॉन्स देखिए, औरतें आके मेरी पैर वैर छूती थी and all that, you know, मुझे अजीब सा लगता था भाई ऐसा मत करो, बट इतना वो उनसे कनेक्ट हुआ था वो प्ले। एंड थोड़ा सा हमने पहले जो था उससे थोड़ा सा हमने चेंज किया था, बिकॉज आज के ज़माने अभी लोगों के पास मोबाइल्स हैं, लोगों के पास वो जो औरत पहले कपड़े खुद धोती थी, अब वॉशिंग मशीन्स हैं, और उनकी तीन तीन फैक्ट्रियां दिखाई थी, तो मतलब वो एक अपर मिडिल क्लास फैमिली की थी, तो why should she wash her own clothes and all that.
हम्म हम्म। हम्म। hmm hmm hmm.
तो उसको थोड़ा सा हमने उसको अपग्रेड किया था उस नाटक को।
जमाने के हिसाब से आपने बदलाव किए थे।
हाँ हाँ, कंटेम्प्रेराइज किया था उसको हमने।
जी जी जी।
वेरी वेरी नाइसली डन।
अब चूंकि इस नाटक की बात और माँ की भूमिका की बात हुई है, तो मुझे लगता है कि ऐसा गाना सुना जाए जिसमें माँ की बातें हों।
एक मेरी एक बड़ी फेमस हुई थी फिल्म थी यारियां, उसमें एक माँ का गाना बहुत बढ़िया है, जो हाँ, जो थोड़ा मेरे पर मतलब वो बेटा मेरे लिए गाता है वो गाना।
जी बिल्कुल बिल्कुल। हाँ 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 हाँ।
It's and Divya Khosla film, yeah she has directed it, very nicely directed and बहुत ही हिट हुई थी।
Divya Kumar Khosla की फिल्म। hmm. Aaj Ke Mehmaan कार्यक्रम में आज हमारे साथ हैं जानी मानी अभिनेत्री स्मिता जयकर। इनसे हम बातें कर रहे हैं इनकी जिंदगी, इनके करियर और इनकी शख्सियत के कई अलग-अलग पहलुओं के बारे में। आइए सुनते हैं आगे की बातचीत। ये थिएटर की बातें तो हो गई, क्या जितनी ख्याति आपको इस नाटक से मिली उतनी किसी और नाटक से मिली, या उतना आनंद, उतनी संतुष्टि आपको किसी और नाटक से मिली?
Uh, उसके बाद मैंने नाटक नहीं किया है, बिकॉज फॉर मी नाटक करना मतलब I have to fall in love with my role.
जी बिल्कुल।
बिकॉज नाटक आप कितनी बार वही वही लाइव परफॉर्मेंस होती है, उतनी बार आपको वो स्फूर्ति होनी चाहिए कि हाँ आज मुझे मेरा शो है आज, you know you should look forward to it.
hmm.
तो उस तरह की स्क्रिप्ट भी नहीं आई, फिर मैंने नाटक किया नहीं ज़्यादा because I got very very busy in films.
जी, जी। फ़िल्मों में आई कैसे थी?
लेकिन अभी
मतलब पहला कदम जो था ना, वो क्या इस नाटक की वजह से था या और दूसरे रोल्स की वजह से था?
हाँ वो एक मैं आगे का कंप्लीट करती हूँ।
कितनी कंफर्टेबल हैं आप गुजराती में?
मुझे बहुत अच्छी आती है गुजराती, बहुत अच्छी तरह से बोलती हूँ मैं गुजराती, लेकिन नाटक की भाषा, इवन मराठी ऐसे बोलना और नाटक में बोलना, वो भाषा चेंज हो जाती है थोड़ी सी।
अच्छा, अच्छा। हम्म।
वैसे गुजराती भी भाषा चेंज हो जाती है, तो रिहर्सल्स तो बहुत बढ़िया हुई, and it's a very very hit play.
हम्म। अच्छा।
थोड़ू लॉजिक थोड़ू मैजिक।
ओहो! ये कॉमेडी है क्या?
नहीं, कॉमेडी नहीं है, बट कॉमिक है, मतलब हंसते हैं आप, आप रोते रोते नहीं रहते।
जी, जी। हाँ।
जैसे हंसते हंसते कोई मीठी you know sugar coated pill देते हैं, उस तरह का है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
मैसेज बहुत अच्छा है, लेकिन मीठे तरह से आपको दिया जाता है।
जी, इतनी बढ़िया बात थिएटर की आप कर रही हैं तो सहज ही ये सवाल मेरे ज़हन में आया कि जितना ज़्यादा मीडिया का, विजुअल मीडिया का एक्सपोज़र आज के ज़माने में हो रहा है, टेलीविज़न का या फ़िल्मों का, रंगमंच पर इसका क्या असर पड़ा है?
हम्म हम्म। जो थिएटर के हार्डकोर लवर्स हैं वो थिएटर देखने आते हैं।
जी।
I love to watch theatre, it is a different experience.
Hmm.
Cinema देखना और थिएटर देखना it's a different experience completely. तो जो थिएटर के दर्दी हैं वो थिएटर देखने ज़रूर आते हैं, डेफिनेटली आते हैं।
हम्म, हम्म।
तो उसका असर पिक्चर पिक्चर की जगह है और थिएटर थिएटर की जगह है।
दोनों एक दूसरे की जगह नहीं ले सकते।
हाँ, नहीं ले सकते।
जी, अब बात करते हैं कि किस तरह से आप सिनेमा की दुनिया में आई थी।
हाँ, सिनेमा की दुनिया में यूं हुआ कि जॉन मैथ्यू के साथ मैंने बहुत सारी एड फिल्म्स की थी, तो उन्होंने मुझे सरफरोश के लिए पूछा कि ये ऐसा ऐसा पिक्चर है, और तब मुझे सिनेमा में इतना इंटरेस्ट नहीं था उस वक्त।
हम्म। जी।
तो उन्होंने बोला कि देखो I am directing it, हमारे सब तुम्हारे पहचान वाले लोग हैं सारे, तुम कंफर्टेबल रहोगे और आमिर की मदर का रोल करना है।
हम्म।
सो सर आमिर की mother, I am a die hard fan of Aamir, I feel is a very very great actor. तो सर आमिर की मदर का रोल तो उसको मना नहीं कर सकी, ऐसे no I will do it for you John, you know.
ji, ji.
इस तरह से जो पेपर पे मैंने पिक्चर साइन की थी वो पहली थी सरफरोश।
जी।
लेकिन बिकॉज़ उसकी कहानी इस तरह की है, हिंदुस्तान पाकिस्तान वाली वो सारी कहानी, तो उनको वो परमिशंस मिलना, बॉर्डर बॉर्डर का वो सारा चक्कर, उसमें वो पिक्चर लंबी चली, मतलब चार साल लगे उस पिक्चर को कंप्लीट होते बिकॉज ऑफ द सब्जेक्ट.
जी।
उस दौरान मेरी हम दिल दे चुके सनम आई, बिकॉज उसकी शूटिंग वूटिंग तो सब हो गई, रिलीज भी हो गई। हम दिल दे चुके सनम सुपर डुपर हिट हुई, उसके इमीडिएटली बाद सरफरोश रिलीज हुई, वो सुपर डुपर हिट हुई। उसके बाद में ये सारे हम आपके दिल में रहते हैं, हमारा दिल आपके पास, वो हम वाली जो चीजें हैं वो सारे पिक्चरों में मैं काफी पिक्चर्स कर चुकी थी, तो वो सारी हिट हुई, मस्त हिट हुई, एक लगातार एक के बाद एक के बाद एक के बाद हिट पिक्चर्स हुई।
जी। हाँ।
तब at that point in time I was all over in the films.
मतलब ऑलमोस्ट अबाउट ट्वेल्व ईयर्स और सो मैंने सीरियल की तरफ देखा ही नहीं।
जी जी।
जब मैंने सीरियल की तरफ मैं ये जब थोड़ा सा कम होने लगा तो मैंने सीरियल चैनल पे आता सीरियल थी राजश्री प्रोडक्शंस की।
हम्म हम्म।
वो सीरियल जब आई तो ये बड़ा नया सा था because I was not used to the daily episode and daily working and ये तरह का भयंकर hectic.
वो हेक्टिक शेड्यूल जो है।
But it's very comfortable working with the Raj with the Rajshri production because they are very very comfortable to work with. Very nice people, very comfortable. Thank God जो मैंने वापस वापस मैंने जब सीरियल में काम करना शुरू हुआ, मैंने राजश्री के साथ काम करना शुरू किया।
जी ji.
That was very good. So I know now कि क्या होता है सीरियल्स में।
हाँ हाँ।
लेकिन सीरियल्स में काम मतलब मैं सोच के करूंगी आगे आइंदा। It's it's very taxing, it is very taxing.
<laughs> ji ji ji. बिल्कुल। फ़िल्मों की बातें हुई हैं, कौन सी फ़िल्म का गाना आप सुनवाना चाहेंगी? अभी तो और भी फ़िल्मों की बातें हम करने वाले हैं।
देखिए, अगर फिल्म के बारे में आप पूछेंगे तो मेरी जो दो फिल्में हैं जिसकी वजह से मैं जानी जाती हूँ, एक है हम दिल दे चुके सनम और एक है देवदास।
जी।
और हमेशा हमेशा एक ग्रैटिट्यूड मेरी संजय लीला भंसाली को हमेशा होंगी because उनकी वजह से मैं हूँ, उनकी वजह से आज जो भी लोग मुझे जानते हैं। भले मैंने बहुत सारी हिट फिल्में दी हैं, लेकिन आज फिर भी लोगों को सिर्फ वो दो फिल्में याद आती है जब मेरा नाम सुनते हैं, मैं उनको जब बोलती हूँ any of the songs from those two movies. मुझे हम दिल दे चुके सनम का <laughs> नो, वो मुझे गाना बड़ा अच्छा लगता है, तड़प तड़प के, वो वाला तड़प तड़प, हाँ, के के का।
आप हमें भी मुश्किल में डाल रही हैं। हाँ हाँ। के के का गाया हुआ। जी।
It's a beautiful song. मतलब हम दिल दे चुके सनम के सारे के सारे गाने बहुत अच्छे हैं।
हम्म। बिल्कुल।
इवन उनका टाइटल सॉन्ग भी बहुत अच्छा है, हम दिल दे चुके सनम, बहुत ही सुंदर है। मुझ पर पिक्चर पिक्चराइज किया था वो काइट का गाना है, पतंग वाला गाना है, और आंखों की गुस्ताखियां, उसमें मैं हूँ, लेकिन मुझे गाने अभी मैं क्या बताऊँ कौन सा गाना सुनाऊं।
जी। <laughs> इनमें से कोई एक गाना सुन।
<laughs>
बातें फ़िल्मों की हो रही हैं और फ़िल्मों में अचानक हम वम वाली जितनी तमाम फ़िल्में एक के बाद एक आ गई थी, कितना मुश्किल था फिल्मी माँ बनना।
हाँ, बिल्कुल मुश्किल नहीं था, इसलिए कि मैं खुद माँ थी जब मैं फिल्मों में आई।
जी। <laughs> नहीं, लेकिन ये जो फिल्मी माँ है ये बहुत ही नॉर्मल माँ से जरा ज़्यादा मेलोड्रामेटिक होती है। <laughs>
See, when I did Hum Dil De Chuke Sanam, Sarfarosh में मैं आमिर की माँ की माँ को, it was a very normal माँ।
बिल्कुल।
हम दिल दे चुके सनम में भी ऐश्वर्या की माँ वाज अ नॉर्मल माँ, it was not something which is unbelievable माँ। फिर देवदास में भी जो रोल था वो भी ठीक था, पर उसके बाद में मैं एडजस्ट हो गई जो भी माँ का रोल मुझे देते हैं, और इनवेरिएबली वो जो माँ मुझे मिलती है करने के लिए वो रोल्स, वो हमेशा मैं बेचारी गरीब स्वीट सी होती हूँ।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे ये एक्सप्रेशन मैं दे दे के अभी थक गई हूँ।
हम्म। <laughs>
वाकई वाकई honestly today I really was I am looking for a change and हो चुकी है उसकी शूटिंग। रोहन सिप्पी वाली फिल्म है, नाम है उसका Sonali Cable, but I am playing M L A in that.
जी।
मेरा उसमें लुक भी बड़ा अलग सा है एंड it is a मतलब उस पिक्चर में I have played badminton and all that, so पूरा लुक अलग है, पूरी कैरेक्टराइजेशन उसकी अलग है पिक्चर की।
ओके। okay.
So I like to do, I would like to do things like that now, जो मैं I am tired of doing those type of mothers.
बिल्कुल।
Mother के सारे एक्सप्रेशंस मैं दे चुकी हूँ अब, सैकड़ों बार दे चुकी हूँ।
जी। फ़िल्मों में जो माँ की भूमिका करने वाली अभिनेत्रियाँ, उनकी एक लंबी परंपरा है।
जी
सुलोचना जी के ज़माने से लेकर।
उनका एक डायलॉग तो हर हर माँ आज तक भी बोलती है, बेटा मैंने तुम्हारे लिए अपने हाथों से गाजर का हलवा बनाया है।
जी। <laughs>
ये लाइन तो सुलोचना जी से मेरे आज तक के सब माएँ बोल चुकी हैं।
आज तक चल रही है। जी। बिल्कुल। तो आपने भी इस डायलॉग को बोलने का रिकॉर्ड बनाया होगा ना, बहुत सारी फ़िल्मों में आया होगा।
नहीं, मैं अभी जब ये लाइन आती है मेरे पास, प्लीज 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 ये लाइन मुझसे मत बुलवाइए, मैं ये नहीं बोलूंगी।
<laughs> जी। मैं ये जानना चाहता हूँ कि ये जो फ़िल्मी दुनिया में ये जो माँ की भूमिकाएँ निभाने की एक लंबी परंपरा रही है, जिसमें सुलोचना जी से लेकर आज तक की अभिनेत्रियाँ शामिल हैं और उस परंपरा का आप भी हिस्सा हैं, ये इतनी स्टीरियोटाइप भूमिकाएँ क्यों होती हैं?
हम्म।
और <laughs>
Please ask that question to God. मुझे नहीं लगता हम लोग इस सवाल का जवाब दे सकेंगे।
जी जी।
बट थैंकफुली साहब, मैं अभी जो हम जो मैं रीमा या you know this generation, वो जो पहली अबला नारी करके जो माँ की एक एटीट्यूड थी वो नहीं है।
hmm. हाँ।
Today's mothers are very, they shown very strong. मेरा हमदिल जी कृष्ण की वाली जो माँ है, she is a very strong lady, she stands up for her rights and she is a very strong lady.
hmm. बिल्कुल।
मतलब बिल्कुल ये देवदास वाली माँ बिल्कुल अलग again. So she is not that अबला हेल्पलेस वुमन कि अगर उसका हस्बैंड मर जाता है तो बेचारी सिलाई कर करके, कपड़े धो धो के, बर्तन मांज के बच्चों को पढ़ाई, इस तरह का एटीट्यूड अब इस तरह की माएँ अब दिखाई नहीं देती आजकल कहीं पे भी, even in in real life.
हम्म हम्म।
गाँव में पता नहीं, बट शहरों में तो मैं खुद उस तरह की माँ नहीं हूँ। तो today you don't see those kind of women, बेचारी हेल्पलेस गरीब। No, no, no. Today women definitely can stand on their own feet. They manage and fast, fatafat, fatafat. They start, they take their life in their own hands.
बिल्कुल।
Hmm.
संजय लीला भंसाली से कब किस तरह से मुलाकात हुई थी और शूटिंग पर वो किस तरह के होते हैं? कोई एक याद हमारे साथ बांटिए।
संजय जी की मदर जो है लीला आंटी, मेरी एक तब उस जमाने में घुटन करके सीरियल आया करती थी दूरदर्शन, पता नहीं आप लोगों को याद है, बट वो मसूरी का पूरा बैकड्रॉप था and it was a very beautiful, very very loved serial by everybody. तो वो लीला आंटी देखती थी हमेशा, और संजय जब ये इसकी कास्टिंग कर रहे थे तब उनको बोला था कि ये जो है लेडी, उसको ऐश्वर्या की मदर का रोल के लिए आप कास्ट कीजिए। तो जब कास्टिंग का समय आया तब उन्होंने मुझे बुलाया उस रोल के लिए, एंड तब उनकी खामोशी रिलीज हो चुकी थी जो बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप हुई, लेकिन पिक्चर बहुत बढ़िया थी।
जी।
और वैसे भी मैंने अभी अभी सिर्फ सरफरोशी साइन की थी, मैं उस लेवल पे नहीं थी कि मैं बोलूँ कि मैं sorry why should I work with you, कि क्या है आपकी कैलिबर क्या है, ये पूछने का तो था ही नहीं तब। संजय लीला भंसाली पहले खामोशी की मतलब फ्लॉप फिल्म के डायरेक्टर थे, मुझे क्या पता था आगे चल के क्या होने वाला है। Somehow when I met him, I liked him.
Hmm.
He seemed to be a nice person. Leela auntie seemed. मैंने ऐसे चलो I'll do the film. Nice story. ऐसे चलो I'll do the film. एक खासियत है उनकी जो मुझे बहुत अच्छी लगती है, प्रिंसिपल एक्टर्स जो होते हैं उनको बाकायदा बुलाया जाता है, ये आपकी साड़ियां हैं, आपको इनमें से कौन से कलर्स पसंद है बताइए, आपके ओपनिंग सीन के लिए आप कौन सी साड़ी चूज करेंगी, क्या चाहिए, कौन सा कलर, आप अगर ये पहनेंगी तो आपके ऑपोजिट जो हैं वो ये पहनने वाले हैं, तो इस तरह से वो वो ओके ये साड़ी अगर है उसकी ज्वेलरी क्या बनाएंगे उसके ये। So he had he gives every actor so much of that importance. तो मुझे अच्छा लगता है कि अगर डायरेक्टर मेरे कैरेक्टर में इंटरेस्ट लेता है तो मुझे उस कैरेक्टर में इंटरेस्ट लेना अच्छा लगता है। क्योंकि डायरेक्टर को ही मेरे कैरेक्टर में इंटरेस्ट नहीं है तो फिर मुझे लगता है कि ठीक है, जो भी पहनेंगे जो भी करेंगे क्या फर्क पड़ता है। So this was one thing. And एक दूसरा है, अगर वो सीन मेरा है तो वो मेरा है, फिर सामने ऐश्वर्या राय हो, सलमान खान हो या कोई भी हो, तो अगर वो सीन मेरा है तो मेरा है। तो इसलिए वो जो वो, उन दोनों पिक्चर्स में आप देखेंगे वो सीन्स आज तक लोगों को याद हैं, because that scene was mine, you know. And वो इंटरेस्ट लेके, बहुत इंटरेस्ट लेके, छोटी छोटी चीज मुझे याद है, when we did that पतंग वाला गाना, सुबह की सात की शिफ्ट हुआ करती थी because it was a day song, Film City में पूरा सेट लगा था।
जी।
Every day when used to notice, used to say Smita आज तुम्हारा बाल जरा थोड़ा सा वो हाइट जरा ज्यादा हो गया, थोड़ी सी कम करो, मुझे लगता है तुम्हारी लिपस्टिक का कलर आज चेंज हो गया। I said मुझे भी नहीं पता लगता है, तुमको कैसे पता लगता है भाई? मतलब इतना माइन्यूट ऑब्जर्वेशन, इतना परफेक्शन लेवल, और एक्टर्स के साथ ही was very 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 good, excellent. मतलब हमारे लिए जो वैन्स आते थे, ट्रेलर्स आते थे, एक मतलब जैसे घर का ही था, you know, बड़ा सा वैन एकदम। और दूसरी एक चीज उनको, ही likes prawns very much, तो हमारी पाठारे प्रभु की जो एक पर्टिकुलर प्रॉन की एक रेसिपी है, उनको बहुत अच्छी लगती है। देवदास की हमारी यूजली नाइट पे शूटिंग्स हुआ करती तो I could carry that prawn dish with me, so I had carried once with him. तो he had come in my trailer, वो डब्बे में वो पूरे कितने सारे प्रॉन्स थे, बैठ के अकेले उसने खाए, <laughs> ऐसे चाट चाट के, ऐसे अभी लोग भूल जाएंगे उसको धोना, सर्वर्स को नहीं पता चलेगा इसको धोना है डब्बे को, इतना तुम चाट रहे हो उसको, you know. So these are, we have had very nice moments on the set, both the sets, it was nice. We used to exchange spiritual books with each other. He has got that spiritual bent a little bit, तो he used to exchange books, spiritual books and all that, talk about all these nice things, and very, it was wonderful working with him. I love to work with that man.
Devdas से जुड़ी कोई याद बांटिए, फिर हम उसका गाना सुनेंगे।
Devdas की यही वो प्रॉन्स का डब्बा, वो प्रॉन्स लेके गई थी मैं देवदास के सेट पर।
जी, ये तो हो गई।
दिन में, हाँ, दिन में हम आशिकी की शूटिंग कर रहे थे, वो Arjun Rampal and Dia Mirza, they were there in that film.
hmm.
तो दिन में उसकी शूटिंग हुआ करती थी, फिर रात को वो शूटिंग। देवदास की अभी बात निकली है तो मुझे याद है जब हम वो पहला opening scene, I don't know if you remember the opening scene, it was a handle camera and उनका वो पहला बंगला शुरू होता है, फिर बंगले के अंदर कैमरा जाता है, पूरे सब एक्टर्स को पकड़ता है, छोड़ता है, पकड़ता है, छोड़ता है, मेरे साथ कैमरा घूमता है और मैं पूरे घर में घूमती हूँ, एंड लास्ट में वो पियानो के पर रुक जाता है camera when I sit down there.
hmm, hmm, hmm.
It's a twelve minute shot and हमको बोला था कि नौ बजे सब लोग आए, तैयार कोई नहीं होगा ना, ऐसे ही जो कपड़े पहन के आए हो वैसे ही आ जाओ। कैमरा के साथ हम उसकी दौड़ा, जो दौड़ना था पूरे सेट इधर उधर उधर, कैमरा हैंडल कैमरा था तो camera also had to rehearse with us with the actors. कर करके कर करके हम लोग almost till lunch we Ran around that set must at least about ten times or something to get the perfection.
hmm hmm.
फिर लंच किया, बोले अभी सो जाओ एक घंटा सब लोग, आराम करो। तो हम लोग सोए थोड़ा सा लंच के बाद में, फिर बोले मेकअप वेकअप करो and we'll do the shot. In two takes the shot was done. But इतना वो ख्याल रखते थे। इवन हम दिल दे चुके सनम में उसके शॉट से if I was working in the day, you know वो स्वेलिंग आती है फेस पे थोड़ी सी।
हम्म।
सो मेरे क्लोजअप थे, he said no Smita, your face is looking very swollen, I can not take your close up now, we will do the same shot tomorrow morning. मेरे लिए मतलब मैं कोई बड़ी नहीं थी तब, मेरा नाम भी नहीं हुआ था, कुछ भी नहीं, बट फिर भी अगर डायरेक्टर मेरे में इतना इंटरेस्ट लेता है तो it was, it made me feel nice, you know. Hero heroine के लिए तो चलो आज इधर पिंपल है उधर वो है, आज नहीं लेंगे कल लेंगे, वो मैं समझ सकती हूँ, लेकिन मेरे लिए इतना कोई करता है तो it was a very touch, these are very touchy moment, touching moments which I had with those two films.
Devdas का गाना सुनते हैं।
कौन सा वाला?
<laughs>
Because uh, जो गाना, जिस गाने में मैं हूँ, मेरे ऊपर कोई पिक्चराइज नहीं किया है, लेकिन वो किरण खेर और मे, मेरा जो confrontation, that's the best scene of the whole film.
हम्म। बिल्कुल।
उसके बाद में uh, वो जो गाना एक है, लेकिन मुझे जो गाना अच्छा लगता है वो है डोला रे।
चूँकि संजय लीला भंसाली की बातें हो चुकी हैं तो मैं एक सवाल जो मेरा पीछे छूट गया था बातों बातों में वो ये है कि आपने तमाम हीरोज की माँ का किरदार निभाया है, तो <laughs> तो सबसे अच्छा किस हीरो की माँ बन के लगा है सरफरोश में?
जी, मैं मदर इंडिया बन चुकी हूँ आमिर की।
जी,
हालाँकि मैंने एक ही पिक्चर उनके साथ की है, but I like the way he works in the sense कि आजकल नहीं बोलते हैं इतना लोग, लेकिन तब बहुत बोलते थे कि आमिर बहुत इंटरफियर करता है हर शॉट में।
थोड़ा तफसील से बताइए। जी।
तो मेरा ये मानना है, उसे मैं इंटरफियरेंस नहीं कहूँगी, उसे मैं कहूँगी कि अगर वो किसी चीज़ को और अच्छा करते हैं तो उसमें हर्ज क्या है।
हम्म। हम्म।
आप हर चीज़ को इंटरफियरेंस करके क्यों उसको टैग लगाते हैं?
हम्म।
Because he has this habit of enhancing every scene. दूसरा अगेन एक वो सीन जो था मेरा, देखो देखो वो चल भी नहीं सकता है और वो जा रहा है ये वो, that was a completely my scene. Aamir Khan उस सेट पे है, लेकिन उसने कभी नहीं कहा कि भाई you should have that dialogue and उनकी वो तो बैक है, वो तो चाल बैक से जा रहे हैं। तो that is one thing I like about a character whoever it is.
हम्म।
अगर ये सीन आपका, बड़े आप हीरो हैं हीरोइन है जो भी है, लेकिन अगर वो कैरेक्टर इनका सीन है तो इनका सीन है, हीरो हीरोइन तो पूरे पिक्चर में छा रहे हैं ना, उनका तो कुछ कुछ भी नहीं, उनके सॉन्ग्स हैं सब कुछ तो उन्हीं के ऊपर है। तो अगर किसी एक्टर को एक अगर सीन मिलता है तो give it to him, it becomes a balanced picture. You know, कहा आप see from Mughal e Azam till date जो भी पिक्चरें हिट बनी है they have been balanced. हर शोले देखिए, इतने लोग, लगान देखिए, एक एक कैरेक्टर्स, वो फॉरेनर्स इतने इलेवन प्लेयर्स, ये इलेवन प्लेयर्स, फिर भी दो दो हीरोइन, ये वो, एक एक कैरेक्टर याद रहता है हर पिक्चर का।
हम्म। हम्म।
That is a balanced film. You know, you have to have a balance. सबको अगर कैरेक्टर कोई बना है तो उसका एक शुरुआत है, उसका पीक है और फिर एंड है ना, एक हर एक कैरेक्टर का, वरना ग्राफ होना ही चाहिए।
हम्म। एक ग्राफ पूरा होना चाहिए, Complete graph.
So which he always saw to it that it was there, Aamir, when he did it. Because there have been other actors whom I've worked with, they have only thought about themselves, you know, I won't mention names, but I, they've already only thought about my, themselves. I personally respect somebody who respects the other person.
सही है। अब एक मौका आपके लिए यह है कि आमिर खान के लिए एक गाना प्ले करने की बारी है। <laughs>
उनके तो बहुत सुंदर सुंदर पिक्चर्स हैं। उनके थ्री इडियट्स वाले बहुत I had loved that film of his Three Idiots and वो वो एक माँ का उनका वो गाना भी बहुत बढ़िया है उनका तारे ज़मीन पे।
जी। तारे जमी पर का।
वाह वाह।
तो वो गाना सुनते हैं फिर।
हाँ।
प्रसून जोशी ने इसको लिखा है।
हाँ ब्यूटीफुल।
Aaj Ke Mehmaan कार्यक्रम में आज हमारे साथ थी जानी मानी अभिनेत्री स्मिता जयकर। इनसे बातचीत का सिलसिला अभी जारी है। अगले हफ्ते हम बात करेंगे इनकी शख्सियत के आध्यात्मिक पहलुओं के बारे में और इनकी जिंदगी के और अलग-अलग हिस्सों के बारे में। तो जरूर सुनिएगा अगले हफ्ते Aaj Ke Mehmaan कार्यक्रम। चलने से पहले आपको बता दें, इस कार्यक्रम के रिकॉर्डिंग इंजीनियर मंगेश सांगले और विविध भारती की ओर से इस कार्यक्रम को प्रस्तुत किया कल्पना शेट्टी ने। Aaj Ke Mehmaan.
अथ स्वागतम्। शुभ स्वागतम्। अथ स्वागतम्। शुभ स्वागतम्। आनन्दमङ्गलमङ्गलम्। आनन्दमङ्गलमङ्गलम्। हितप्रियं भारत भारतम्। हितप्रियं भारत भारतम्। स्वागतम्। शुभ स्वागतम्। अथ स्वागतम्। शुभ स्वागतम्।